हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप उत्तर प्रदेश का स्कॉलरशिप का फॉर्म जो है ऑनलाइन कैसे भर सकते हैं बिना एक भी गलती किए। स्टेप बाय स्टेप पूरी कंप्लीट जानकारी दूंगा, जिससे आप अपने स्कॉलरशिप के फॉर्म को बिना एक भी गलती किए बिल्कुल आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन से ही onlineapply कर सकते हैं। तो अगर आप भी ये जानना चाहते हैं कि कैसे जो है उत्तर प्रदेश का ऑनलाइन स्कॉलरशिप का फॉर्म भरा जाता है, तो फिर इस वीडियो को आप पूरा देखें। इसके लिए आपको क्या करना है कि अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल को ओपन करना है। अगर आप ये वीडियो कंप्यूटर से देख रहे हो तो भी आपको गूगल ओपन करना है, दोनों में सेम तरीका ही होता है। यहाँ पर आपको जो है सर्च करना है स्कॉलरशिप यूपी। जैसे ही आप सर्च करते हो तो ये जो फर्स्ट वाली वेबसाइट आ रही है scholarship dot U P dot G O V dot in, तो आपको इस पर ही क्लिक करना होगा। इसके बाद जो है आप अगले पेज पर आओगे, जहां पर जो है आपको स्कॉलरशिप की ऑफिशियल वेबसाइट इस तरीके से दिखाई देगी। यहाँ पर आपको क्या करना है कि ये स्टूडेंट वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पर हम लोग बारी बारी से सभी के बारे में जान लेते हैं। अगर आप S T, S C, general category से बिलोंग करते हैं तो आपको इनमें से कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। अगर आप ओ बी सी से हैं तो इसमें से, अगर आप अल्पसंख्यक हैं तो इसमें से, अगर आप जो है हाई स्कूल या फिर कक्षा नौ का करने वाले हैं तो प्री मैट्रिक आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप पोस्ट मैट्रिक यानी इंटर में पढ़ते हैं ग्यारहवीं या बारहवीं में तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। अगर आप अदर में मतलब ग्रेजुएशन में रिसर्च कर रहे हैं तो आप इस पर क्लिक कीजिए, अगर और अदर स्टेट के हैं तो आप इस पर क्लिक। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं प्री मैट्रिक के बारे में, यानी कक्षा नौ दस के बारे में। तो हमको क्या करना है, इस पर ही क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से ऑप्शन दिखाई देगा, जहां पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन सबसे पहले करना है, जिसमें आपको अपना ज़िला सेलेक्ट करना है। जिस भी आप ज़िले के रहने वाले हो वो ज़िला सेलेक्ट करिए यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है शिक्षण संस्थान सेलेक्ट करना है, जिस भी शिक्षण संस्थान में आप पढ़ते हैं वो यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा। अभी ये लोडिंग ले रहा है, साइड थोड़ी सी लो चल रही है तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ सकता है। लोड लेने के बाद यहाँ पर आपको काफ़ी सारे कॉलेज के स्कूलों के नाम दिखाई देंगे, तो आपको यहाँ पर अपना स्कूल का नाम ढूंढना है। आप चाहो तो जो भी आपके स्कूल का फर्स्ट लेटर है अगर वो टाइप करते हो तो यहाँ पर आ जाता है। जैसे कि मेरे स्कूल का नाम जो है मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ, मैं ये स्कूल का भरने वाला हूँ। तो ये स्कूल टाइप करने के बाद मैंने जो है यहाँ पर जाति वर्ग ये जो समूह है इसमें क्लिक करना है। आप जिस भी जाति के रहने वाले हो, सामान्य है, अनुसूचित है, अनुसूचित जनजाति है, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना धर्म सेलेक्ट करना है, तो हिंदू दिया है, इसको आप बदल नहीं सकते हो, कोई ऑप्शन नहीं है तो हिंदू ही रहने देना है। इसके बाद छात्र या छात्रा का नाम, तो जिस भी छात्रा का आप जो है फॉर्म भरना चाहते हैं उसका कंप्लीट नाम आपको यहाँ पर टाइप करना है।
ध्यान आपको ये देना है कि जो भी आधार कार्ड में नाम हो वही आपको यहाँ पर टाइप करना है, नहीं तो आधार कार्ड वेरिफिकेशन होने में दिक्कत आ जाएगी। तो यहाँ पर आपको नाम टाइप करने के बाद यहाँ पर आपको उनके पिताजी का नाम टाइप करना है जो कि आधार कार्ड में दिया होता है। उनकी माताजी का नाम यहाँ पर टाइप करना है और इसके बाद जन्म तिथि यहाँ पर भरनी है। जो भी आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है उसको यहाँ पर डालिए। इसके बाद जो है यहाँ पर मेल है या फीमेल वो सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद कक्षा आठ जब उन्होंने पास किया था वो ईयर कौन सा था ये सेलेक्ट कर लीजिए यहाँ पर। और इसके बाद जो है विद्यालय का नाम, जिस भी विद्यालय से उन्होंने कक्षा आठ को पास किया है वो उस विद्यालय का नाम यहाँ पर आपको भरना है। इसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको डालना है जो कि आधार कार्ड से लिंक हो, या फिर आप दूसरा भी मोबाइल नंबर डालोगे तो इसमें जो है ओटीपी नहीं जाता है, फिर भी आपका काम चल जाएगा। लेकिन कोशिश ये करें कि आपको जो मोबाइल नंबर लिंक है वही डालें। इसके बाद यहाँ पर आपको इसमें नहीं कुछ भरना है और इसमें भी आपको कोई ज़रूरी नहीं है भरना, ईमेल और दूरभाषा। यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना एक पासवर्ड बना लेना है। जो भी आप पासवर्ड यहाँ पर रखना चाहते हो छः से बारह अंकों का आपको बना लेना है, उसी पासवर्ड को इसके अंदर डालना है और यहाँ पर जो है ये कैप्चा भर के सबमिट करना है। तो चलिए मैं सारी डिटेल भर के आपको सबमिट करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारी डिटेल भर दी है। आपको ये सारी डिटेल भरने के बाद एक बार जो है इसको सही से मिलान कर लेना है, ताकि अगर कोई चीज़ें यहाँ पर जो है गलत ना हो। अगर गलत होगी तो फिर से आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ सकता है। तो आपको सारी चीज़ें मिला लेनी है। तो सभी चीज़ें जो है अच्छे से मिलाने के बाद ये कैप्चा इसके अंदर भरने के बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये पेज लोड लेगा और यहाँ पर देखिए तो लोडिंग चल रही है और जैसे आपका नेट अच्छा चलता है तो जल्दी से ही आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है। जैसे ही आपका रजिस्ट्रेशन जो है कंप्लीट हो जाता है तो देख सकते हो यहाँ पर हमको हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर मिल गया है और यहाँ पर हमारी सभी डिटेल यहाँ पर दिखाई दे रही है। इसी तरीके से आपकी भी डिटेल जो है इस तरीके से दिखाई देगी। आपको क्या करना है कि अगर आप इसे मोबाइल से जो है ऑनलाइन कर रहे हो तो ये रजिस्ट्रेशन नंबर को जो है लिख के रख लेना है या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सबसे बेस्ट रहेगा। तो स्क्रीनशॉट लेकर के रख लेना है। तो अब जो है हमारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया है। अब हमको जो है इसको लॉगिन करना है तो मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। इसके बाद जो है आपको होम बटन पे क्लिक करना है और आप डायरेक्ट जो है इस पेज पर आ जाओगे दोबारा से। अब आपको क्या करना है, स्टूडेंट वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पर ये जो फ्रेश लॉगिन का ऑप्शन है इस पर क्लिक करके यहाँ पर जो है pre student pre matric student login जो है लिखा हुआ है इस पर क्लिक करना होगा। अब क्या करना है आपको, जो भी रजिस्ट्रेशन आपने वो नंबर जो है जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर लिख के रखा है उसको यहाँ पर जो है डाल देना है और इसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालनी है। पासवर्ड डालने के बाद ये कैप्चा इसके अंदर भरने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक करना है। तो चलिए हम सारी चीज़ें जो है फटाफट से भर देते हैं। तो सारी चीज़ें आपको भरने के बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। आप इसके बाद जो है इस पेज पर आ जाओगे। यहाँ पर जो है आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन स्लिप हमने प्रिंट कर ली है, छात्रवृत्ति हेतु आवेदन फार्म पत्र भरे, ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है।
अब जो है आपको अपना आवेदन पत्र भरना है। यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को जो है भर दिया है, जैसे कि जिस स्कूल में आप पढ़ते हैं उसका नाम डालिए। इसके बाद जो है गत वर्ष का परीक्षा फल पास है या प्रमोटेड है, जितने पूर्णांक में से जितने नंबर मिले हैं वो डालने के बाद अपना बैंक यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर जिस भी ज़िले में आपका बैंक है वो ज़िला, इसके बाद ब्रांच सेलेक्ट करना है। इसके बाद जो भी खाता पे नाम है आपका, जो भी बैंक अकाउंट में जो भी नाम है उसको डालने के बाद आईएफएससी कोड अपने आप आ जाता है। यहाँ पर खाता नंबर डालना है, दोबारा से उसी खाते नंबर को यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद जिस भी कक्षा में आप पढ़ रहे हो उस समय नौ में या दस में, उसको डालने के बाद आपको यहाँ पर कक्षा में प्रवेश की तिथि डालनी है और इसके बाद बोर्ड पंजीयन क्रमांक डालना हो तो अगर आपके पास है तो डाल दीजिए, वरना एन ए लिख दीजिए यहाँ पर। इसके बाद बोर्ड सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर कुछ नहीं भरना है। यहाँ पर अपना कंप्लीट एड्रेस डालने के बाद, पिन कोड डालने के बाद यहाँ पर राशन कार्ड की संख्या या फिर परिवार की आईडी, यानी आपके माता पिता का अगर आधार कार्ड भी है तो वो भी यहाँ पर आप डाल सकते हैं। इसके बाद क्या करना है कि ये जो कैप्चा दिखाई दे रहा है इसी को जो है आपको इसके अंदर जो है भर देना है। भरने के बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद जो है आपका फॉर्म जो है कंप्लीट भरा जाता है। इसके बाद आपको जो है फ़ोटो अपलोड करने का ऑप्शन आ जाता है, तो इस पर क्लिक करना है और आपको अपनी फ़ोटो को यहाँ पर अपलोड करना होता है। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करके आपको अपनी फ़ोटो को सेलेक्ट करना है। आपकी फ़ोटो जो है साइज़ में 20 के बी ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी होनी चाहिए और कम से कम 5 के बी की ज़रूर होनी चाहिए। तो देखिए जब भी आप फ़ोटो को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर उसका नाम आ जाएगा, यानी कि मैंने यहाँ पर फ़ोटो को सेलेक्ट कर लिया है। अब क्या करना है, आपको अपलोड फ़ोटो का ये जो बटन है इस पर क्लिक कर देना होगा। इसके बाद ये प्रोसेसिंग होगा और आपकी फ़ोटो यहाँ पर जो है सक्सेसफुल अपलोड हो जाएगी। अभी यहाँ पर मैसेज भी आ जाएगा। देखिए कुछ इस तरीके से मैसेज आएगा। यहाँ पर बताया गया है कि योर फ़ोटो जो है सक्सेसफुल हो चुकी है, इसको ओके करिए। और आप चाहो तो व्यू फ़ोटो पर क्लिक करके फ़ोटो भी देख सकते हो। जैसे ही आप व्यू फ़ोटो पर क्लिक करोगे तो आपकी फ़ोटो यहाँ पर लोड होकर के आ जाएगी। आप देख सकते हो कि आपकी फ़ोटो अपलोड हुई है कि नहीं। इस तरीके से आपको एक आइडिया भी मिल जाएगा। फिर से आपको क्या करना है, बैक टू होम बटन पर क्लिक करना है। अब हमने जो है तीन स्टेप को कंप्लीट कर लिया है फ़ोटो तक, और ये मतलब चार स्टेप को कंप्लीट कर लिया है। अब जो है आवेदन पत्र को संशोधित करें, यानी कि अगर आपको लग रहा है कि आपके आवेदन पत्र में कोई गलती हो गई है तो आप यहाँ से संशोधन कर सकते हैं। अगर आपको अभी नहीं करना है तो अभी बाद में भी आप कर सकते हो, लेकिन इससे पहले हम लोग जो है यहाँ पर आय एवं जात का प्रमाणीकरण कर देते हैं। तो इस यहाँ पर आपको आय एवं जात के प्रमाणीकरण पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है इस तरीके से ये मतलब लोड लेगा। इसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि अपना आय प्रमाण पत्र का सत्यापन सबसे पहले करना है। यहाँ पर आपको अपना आय प्रमाण पत्र का आवेदन फार्म संख्या डालनी है और यहाँ पर आवेदन क्रमांक संख्या डालनी है। तो चलिए यहाँ पर आप डाल के आपको प्रोसेस दिखाते हैं। ये डाटा डालने के बाद आपको अपना फार्म संख्या और आवेदन क्रमांक डालने के बाद ये कैप्चा इसके अंदर भरना है और गेट डाटा पर क्लिक करना है।
इसके बाद ये लोड लेगा और आपका देख सकते हो यहाँ पर डिटेल दिखाई देगा कि किसके नाम से ये आय प्रमाण पत्र बना है। पिता, पिताजी का भी नाम दिखाई देगा और साथ में कुछ डिटेल भी दिखाई देंगी जिसको मैंने हाइड करके रखा है कुछ डिटेल को। इसके बाद नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा वेरीफाई इनकम डिटेल, तो आपको जो है इस पर क्लिक कर देना है और ये जो है थोड़ा सा फिर से लोड लेगा। देखिए यहाँ पर जो है हमारा आय प्रमाण पत्र जो है सफल मिलान हो चुका है, यानी हमारी संख्या जो है बिल्कुल सही हो चुकी है, हमारा सत्यापन हो चुका है। अब यहाँ पर ऑप्शन दिखाई दे रहा है जात प्रमाण पत्र का, तो अब जो है यहाँ पर आपको अपना जात प्रमाण पत्र जो है सत्यापन कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर भी आपको क्या करना है, सेम जैसा आपने आय प्रमाण पत्र संख्या डाली थी उसी तरह से आपको जात प्रमाण पत्र आवेदन संख्या डालना है और आवेदन क्रमांक यहाँ पर डालने के बाद आपको अपनी उपजात सेलेक्ट कर लेनी है और इसके बाद जो है ये कैप्चा इसके अंदर भरने के बाद आपको गेट डाटा पर क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट डाटा पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपकी डिटेल यहाँ पर दिखाई देगी जो भी जात प्रमाण पत्र में होगी। इसके बाद यहाँ पर you we verify caste detail का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करोगे तो ये भी सक्सेसफुल वेरीफाई हो जाएगा और आप डायरेक्ट इस पेज पर आ जाओगे। अब यहाँ पर हमने जो है इतना स्टेप कंप्लीट कर लिया है। अब हमको क्या करना है, प्रमाणीकरण हेतु आधार नंबर डालने का ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना होगा। अब आपको अपना आधार कार्ड जो है प्रमाणीकरण करा, कराना होगा, यानी आपको प्रमाणित कराना होगा कि आपका आधार कार्ड सही है, जो आपने डिटेल दी है वो बिल्कुल आधार कार्ड से मैच हो रही है। यहाँ पर आपका नाम दिखाई देगा, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ दिखाई देगी, यही दोनों मैच आपके आधार कार्ड से किया जाएगा। तो इसीलिए मैंने बोल रहा था कि शुरू में आप जो है अपना आधार कार्ड से ही सब चीज़ें भरें। तो यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल देना है, उसी आधार नंबर को यहाँ पर दोबारा से डाल देना है, ठीक है, कुछ भी मिस्टेक नहीं होना चाहिए। और ये जो कैप्चा आपको दिखाई दे रहा है इसके अंदर आपको भरना है और यहाँ पर आपको वेरीफाई बटन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम जो है सब चीज़ भर चुके हैं, हमको वेरीफाई आधार ये जो बटन है इस पर क्लिक करना होगा। इसके बाद ये जो है पेज लोड लेगा और आपका आधार कार्ड से आपकी डिटेल को जो है फाइंड किया जाएगा। और जैसे ही आपकी डिटेल जो है मिलान हो जाती है तो यहाँ पर सक्सेसफुल का मैसेज भी आ जाएगा। देखिए जैसे ही सक्सेसफुल हो जाता है ना तो आप यहाँ पर देखिए नोटिस करिए, यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है प्रमाणीकरण सफल, देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है प्रमाणिक प्रमाणीकरण सफल, यानी कि आपके आधार कार्ड से जो डिटेल थी वो मैच हो चुकी है। अब क्या आपको करना है, ये हमारा काम कंप्लीट हो गया है, होम बटन पे क्लिक करना है और आप डायरेक्ट इस पेज पर आ जाओगे। लेकिन आप देख सकते हो वहाँ पर दिखा रहा था कि प्रमाणीकरण सफल हो चुका है, लेकिन ये जो टिक है इस पर नहीं लगा है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अभी ये टिक नहीं लगेगा और ना ही अब जो है आप इसके आगे का काम कर पाओगे। इसको टिक लगने में यानी कंप्लीट होने में ये ये जो आधार ऑथेंटिकेट लिखा हुआ है इसको कंप्लीट होने में 24 से 48 घंटे का समय लगता है, तब तक आपको वेट करना है। आप बार बार इसको लॉगिन करोगे फिर भी ये कंप्लीट नहीं होगा और जब तक यहाँ पर टिक नहीं आता है तब तक आप जो है आवेदन जांच हेतु प्रिंट करने का ये जो ऑप्शन है इस पर नहीं जा पाओगे।
तो आपको जो है 24 से 48 घंटे तक वेट करना है। इसके बाद आपको जो है आवेदन जांच हेतु आवेदन प्रिंट करे पे क्लिक करना है। इसके बाद जो है इसको आपको अपने कॉलेज में जांच करवा लेना है और जैसे ही कंप्लीट हो जाता है कि सब चीज़ें सही है तो आपको क्या करना है कि संस्था में जमा करने हेतु प्रिंट करें। इसके बाद जो है ये ऑप्शन भी चालू हो जाता है, इस पर क्लिक करोगे तो प्रिंट करके आप अपने INSTITUTE में जमा कर सकते हो। अगर आपको कोई गलती लगती है कि INSTITUTE वाले बताते हैं कि कुछ गलती हो गई है तो आपको यहाँ पर ये जो आवेदन पत्र संशोधित करे का ऑप्शन है इस पर क्लिक करके आप इसे दोबारा से सही भी कर सकते हो। तो इस तरीके से मैंने आपको कंप्लीट समझाया है कि कैसे आप जो है उत्तर प्रदेश की छात्रवृत्ति का जो कक्षा 9-10 का फार्म होता है उसको कैसे अपने घर बैठे ही मोबाइल फ़ोन से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। कंप्लीट जानकारी है, जो भी मैंने आपको बताया है बिल्कुल सही बताया। आप इस तरीके से करिए, आपकी 100% scholarship आएगी। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चैनल पे यदि नए हो तो चैनल को जो है SUBSCRIBE भी कर लीजिए। अगर आपके मन में कोई सवाल है या फिर कोई सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।